नमस्ते, स्वागत है आपका हमारी नहीं वीडियो में, इस वीडियो में हम बनाएंगे पॉर्टफोलिय वेबसाइट, उजिंग नेक्स्ट जैस, प्रेमर मोशन, एंड टेल विंड सी एसस, तो अगर हम सबसे ऊपर चलें और रिफ्रेश करते हैं, तो हमारा ये हीरो सेक्शन ज समें सारे स्किल्स दखाई देंगी, इसके बाद आजाता है हमारे encryption section, इसके बाद आजाता है project section, एंड लास्ट में आजआता है हमारा footer, तो इस website को हम बनाएंगे इस वीडियो में, इसका complete code आपको इस github repo मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको नीचे description में मिल जाएगा, तो चलिए इसके साथ शुलू करते हैं अपनी वीडियो को हम आचुके अपने VS Code में और यहाँ पे मैंने Folder उपन करका है Space Portfolio सबसे पहले हम अपने Project को इंसलाइस करेंगे तो उसके लिए हम यूज़ करेंगे Next.js का जो की है React Framework इस Command को हम यहाँ से Copy करेंगे वापिस चलेंगे और यहाँ पे Open करेंगे Terminal को यहाँ पेस्ट कर देंगे और इसके साथ लगा देगे .slash क्योंकि हमें सेमी फोल्डर में अपने Project को इंसलाइस करना है एंटर करेंगे अब यह पूश्ट है Would you like to use TypeScript? Yes ESLint? Yes Tailwind CSS? Yes Source Directory? No App Router? Yes Import Lies? No तो अब हमारे पास यह सारे Packages और Dependencies इंस्टॉल कर देगा अब हमें कुछ Packages इंस्टॉल करने हैं जिनका हम यूज करेंगे तो उनको इंस्टॉल कर लेते हैं आपे सब अब एक क्लियर कर देंगे और यहाँ आपे ले लेंगे npm install save dev primer motion 3 react intersection observer add rate react 3 DREI last में add rate react 3 fiber enter करेंगे और यह Packages हमारे पास install हो जाएंगे तो अब हमारे पास सारे Packages इंस्टॉल हो चुके हैं जिन्हें हम यूज करेंगे और हमारा Project बन चुका है अब हम इसे रन कर लेते हैं npm run dev enter करेंगे तो अब हमारा Project रन कर रहा है localhost 3000 पे प्रेस कर सकते हैं Mac में क्लिक करेंगे तो हमारा Project यहां पे open हो जाएगा browser में तो यह हमारा Project है इसमें यह पहले से आ रहा है तो इसको अब हम सही करेंगे उसके लिए हम app page.tsx में जाएंगे तो आप इस दिलते हैं अपनी VS Code में और इस terminal को हम कर देंगे अब close अब हम open करेंगे अपनी app folder को और इसके अंदर page.tsx को तो यह हमारा पास सारा जो हमें page भी शो हो रहा था वो इस main के अंदर है तो इस main को हम यहां से delete कर देंगे और यहां पे ले लेंगे react fragment अब चलेंगे global.css में first three lines को छोड़के हम सब कुछ delete कर देंगे अब चलेंगे last में layout.tsx में यहां पे website का title है तो इसको हम अब change कर देंगे space portfolio and description को भी change कर देंगे this is my portfolio अब अपनी body को styling देते हैं थोड़ी सी तो इसको हम ले लेंगे curly braces के अंदर इसको हम ले लेंगे आदेंगे template literal यह हो गया हमार enter class name और इसका लगा देंगे bg 030014 and कर देंगे overflow y scroll and last में overflow x header save करते हैं और अगर अगर अपनी website पे चलें तो आप देखें हैं आर पास यहां पे background color लग चुका है अब चलते हैं अपने page.tsx में और इस पे थोड़ा सा काम करते हैं तो यहां पर हम ले लेंगे एक main जिसमें वारा सारा content आएगा और इसको देते हैं styling class name दे देंगे height full width full अब इसके अंदर से लेंगे और यहां पे ले लेंगे एक div जिसमें मारे सारे component आएगे और इसको styling देते हैं class name flex flex direction दे देंगे column and cap दे देंगे 20 का save करते हैं अब इसके अंदर हमारे सारे component आएगे तो components बना आएगे यहां पे आएगे हम root में एक folder बना लेंगे components और इस components folder के अंदर एक main और इस main के अंदर बना लेंगे hero.tsx इसके अंदर चलेंगे और यहां पे लेंगे ra fce अब यहां पे हम इस hero को बना लते हैं यहां पे हमारे div है इसको दे देंगे styling class name position दे देंगे relative flex flex call, hide दे देंगे full, width दे देंगे full इसको id दे देते हैं about me अब इसके अंदर चलेंगे और यहां पे लेंगे video and video कर देंगे हम autoplay muted loop and यहां पे इसको दे देंगे styling class name rotate 180 absolute top से minus 340 pixel height दे देंगे full, width दे देंगे full, left से zero, z next कर देंगे one and object cover अब इस video के अंदर हमें देना है source अब इस source में आएगा हमारा source तो इसके लिए हमें चाहिए होगे हमारे सारे access जो की होगे public folder में तो आपको नीचे description में public folder का link मिल जाएगा तो उसको download कीजिए and उसको यहां पे and उसको यहां पे copy कर दीजिए तो यहां पे आगया हमारा public folder इसमें मारे सारे assets हैं इस blackhole.webm को हम use करेंगे तो यहां पे इसको हम source देते हैं slash blackhole.webm and type कर देंगे video slash webm सेफ करते हैं और चलते हैं page.tsx में और यहां पे आएंगे हम यहां पे लेते हैं hero तो यह हमारे पास hero import हो जाएगा save करते हैं और अपनी website पे चलते हैं तो आप देखें हमें अभी video नहीं दिखाई दे रही है तो उसके लिए अभी के लिए हमें यहां पे इसको height देनी पड़ेगी 850 pixel save करते हैं और अपनी website पे चलते हैं तो आप देखें हमें अभी video दिखाई दे रही है अब हमें बनाना है hero content तो उसके लिए वाप पर चलते हैं components folder में अब यहाँ पर एक और folder बना लेंगे sub और इस folder के अंदर बनाते हैं hero content.tsx इंटर करेंगे और यहाँ पर run करते हैं rafce अब यहाँ पर सबस्पहले हम import कर लेंगे motion को from framework motion and अपने is div को हम बना देंगे motion.div और इसको यहाँ पर close भी कर देंगे motion.div अब इस motion.div के अंदर चलेंगे उससे पहले यहाँ पर इसके initial को कर देंगे हम hidden animate कर देंगे visible and इसको देते हैं styling तो यहाँ पर देंगे class name flex flex row items center justify center padding x दे देंगे 20 margin top दे देंगे 40 width कर देंगे full and z index दे देंगे 20 अब इसके अंदर चलेंगे यहाँ पर हम एक और div ले लेंगे और इसको देतेंगे styling height देतेंगे full width दे देंगे full flex flex call gap दे देंगे 5 का justify center margin auto and text start अब इसके अंदर फिर से चलेंगे और यहाँ पर ले लेंगे motion dot div और इसको दे देंगे styling class name welcome box heading y दे देंगे 8 pixel padding x दे देंगे 7 pixel border border को color दे देंगे यहाँ पर 70 42 F 88 B and opacity कर देंगे 0.9 अब यहाँ पर हमें variants भी लगाने हैं तो उसके लिए हम यहाँ पर आएंगे और root में बला लेंगे इसको देखे हमाँ अट यहाँ फेला हम इसकार पर यहाँ पर कर लेंगे लेंगे content में और यहाँ पे ले लेंगे variance equal to slide in from top जो कि वहाँ पास import हो जाएगा अब utile motion से अब आप देखेंगे हमने यहाँ पे welcome box class यूज की हुई है तो वो भी हम डाल देंगे यहाँ पे हम global.css में आएंगे और नीचे आपको description में इस file का link पे मिल जाएगा save करते हैं तो यह class भी हमने यहाँ पे लगा दी तो अगर हम देखें तो यहाँ पे आप देखेंगे welcome box class हमारे पास यहाँ पे है तो इसी को हम use कर रहे हैं अब इसके बाद हमें use करने है icons तो उसकी package को भी हम install कर लेंगे यहाँ पे new terminal open करेंगे npm i add rate hero icons slash react enter करेंगे और यह हमारे पास install हो जाएगा अब हमारे पास hero icons भी install हो चुके हैं तो इसको हम यहाँ पे use कर लेते हैं यहाँ पे ले लेंगे हम sparkles icon एंड इसको दे देंगे थोड़ी सी styling class name text b49bff mr 10 pixel height 5 width 5 इसके अंदर चलेंगे और यहाँ पे ले लेंगे h1 tag और इस h1 tag इंदर लेंगे full stack developer portfolio and इस h1 को भी हम दे देंगे styling class name welcome welcome text and text 13 pixel save करते हैं और अपनी website पे चलने इस पहले हम इस hero content को यूज ख़ल दे अपने hero में तो यहाँ पे वीडियो के बाद hero content और उपर हमारे पास वो import हो गया save करते हैं और अपनी website पे वापिछ चलते हैं तो यहाँ पे error दे रहा है तो यह error इस लिए दे रहा है क्योंकि हम hero content में use कर रहे हैं framework motion जो कि use करता है react hooks जो कि हम सिर्फ use कर सकते है client side पे तो यहाँ पे हमें लेना पड़ेगा use client save करते हैं और अपनी website पे वापिछ चलते हैं तो आप देखेंगे हैं हमारे पास हमारी website फिरसे work कर रही है और full stack developer portfolio हमारे पास animate होके आ रहा है तो इतना अब हमारे पास complete हो चुका है अब हम करते हैं से आगे तो अब इस motion div के बाद हम एक और motion div ले लेंगे motion.div और इसको दे देंगे variant तो यहाँ पे आएंगे variants slide from left 0.5 और इसको दे देंगे styling class name flex flex call gap दे देंगे 6 margin top 6 text 6 excel font कर देंगे bold text white max width दे देंगे 600 pixel width कर देंगे auto and height पी कर देंगे auto अब इसके अंदर चलते हैं और यहाँ पे ले लेंगे एक span और इसके यहाँ पे लेंगे providing अब इसके अंदर चलेंगे और यहाँ पे ले लेंगे और इसके अंदर लेंगे इसके अंदर लेंगे the best और यहाँ पे इसको देते हैं styling class name text transparent pg clip text bg gradient to r from purple 500 to cyan 500 और span के बाल लेंगे project experience save करते हैं और अपनी website पे चलते हैं तो यहाँ पे आप देखेंगे providing the best project experience हमारे पास आ रहा है अब यहाँ पे हमारे पास space नहीं आ रहा providing के बाद and best के बाद तो उसको manually add कर लेते हैं यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे add कर देते हैं space best के बाद भी हम add कर देंगे save करते हैं और अपनी website पे वापे चलते हैं तो अब यहाँ पे हमारे पास space भी आ रहा है अब वापे चलते हैं और इस motion div के बाद हम अब ले लेंगे motion.p और इसको भी दे देंगे हम variant यहाँ पे ले लेंगे variants slide from in from left and 0.8 इसको भी देते हैं styling class name text lg text grey 400 m y 5 max width 600 pixel abyss motion p के अंदर चलेंगे और यहाँ पे ले लेंगे i इसके बाद आएगा हमारे पास and apos semicolon तो यह हमारे पास देगा हमारे पास एक single quote iam pull stack software engineer with experience in website mobile and software development check out my projects and skills save करते हैं और अगर हम अपनी website पर पापी चलें तो आप देखें हमें यहाँ पे आ रहे हैं I am a full stack developers of engineer with experience in website mobile and software development check out my project and skills अब इसके बाद motion P के बाद हम फिर से लेंगे motion.a इसको भी जे देंगे variants slide from left 1 and यहाँ पे इसको जे देंगे styling padding y 2 button primary text center text white cursor pointer rounded LG and last में max width 200 pixel और यह हमें button की तरह देखेगा और इसमें हम लिख देंगे learn more save करते हैं और अपनी website पर चलते हैं तो आप देखेंगे हमें यहाँ पे हमारे बटन भी दिखाई दे रहा है learn more अगर हम refresh करें तो आप देंगे सब कुछ हमारे पास animate होके आ रहा है अब पर चलते हैं अपने VS code में अब इस div के बाद हम यहाँ पे फिर से एक ले लेंगे motion.div और यहाँ पे दे देंगे इसको variants slide in from right 0.8 अब इसको दे रहाँ देंगे styling class name width देंगे full height देंगे full display flex justify center items center अब इस div के अंदर लेंगे हम एक image जो कि होगी next image तो इसको हम import कर लेंगे एंड इस image को दे देंगे source जो की होगा slash main icons dark.svg alt में आ जाएगा work icons height 650 and width को भी दे देंगे हम 650 save करते हैं और अपनी website पर वापिस चलेंगे तो आप देखें हमार पास हमारे work icons भी आ रहे हैं refresh करते हैं तो आप देंगे हमार पास सब कुछ animate होके आ रहा है तो अब हमारा ये hero section complete हो चुका है अब हम बनाएंगे star canvas तो इसके लिए वापिस चलते हैं अपनी VS Code में hero content और hero को close कर देंगे और यहाँ पे components के main के अंदर हम बना लेंगे star canvas dot tsx इसके अंदर चलेंगे और यहाँ पर run करेंगे raf ce अब यहाँ पर सबसे पहले हम उपर आएंगे और कर लेंगे use client and react के साथ इंपोर्ट कर वा लेंगे use state use ref and suspense को next line में आएंगे और यहाँ पर इंपोर्ट कर वा लेंगे canvas use frame from add rate react 3 fiber next line में आएंगे और यहाँ पर इंपोर्ट कर वा लेंगे points comma point material comma reload from add rate react 3 d-r-e-i next line में आएंगे और यहाँ पर इंपोर्ट कर वा लेंगे import all as random from math slash random slash test slash math random dot ESM अब यह हमें आरेश हो कर रहे हैं तो इसके लिए हम यहाँ पर यूज कर लेंगे add rate ts ignore अब अब चलते हैं नीचे और यहाँ पर हम बना लेंगे const star background इकल तो अब यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर लेंगे अब यहाँ पर लेंगे const sphere equal to use state और यहाँ पर लेंगे random.in sphere new load32 array 5000 comma radius 1.2 अब इसके आगे चलते हैं अब लेंगे use frame इसके अंदर state comma delta और इसके अंदर यह रिटर्न करेगा ref.current.rotation.x minus equal to delta divide by 10 अब इसको कॉपी करते हैं और यहाँ पर पेस्ट कर देंगे x की जागा कर देंगे y और 10 की जागा कर देंगे 15 अब इसमें आते हैं इसकी return पे तो यहाँ पर लेंगे return अब return के अंदर सबसे पहले आएगा हमार पास ग्रूप और इस ग्रूप में आएगा rotation equal to array of 0, 0, math dot y divide by 4 अब इस ग्रूप के अंदर चलेंगे और यहाँ पर आजाएंगे points points में ref equal to ref यहाँ पर आजाएंगी positions equal to sphere यहाँ जाएंगा stride equal to 3 first come cold and last में props अब इस गंदर चलेंगे points के अंदर और यहाँ पर ले लेंगे point material self-closing और इसको देंगे हम transparent color equal to white size दे देंगे equal to 0.002 size tenuation equal to true and last में depth right equal to false save करते हैं हम चलते हैं star canvas के अंदर और यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर देंगे हम styling यहाँ पर आएंगे class name width full height auto fixed inset 0 z 20 अब इस div के अंदर चलेंगे और यहाँ पर लेंगे canvas अब इस canvas को attribute देंगे camera और इसमें आएगी position 0,0,1 अब इस canvas के अंदर चलेंगे और यहाँ पर लेंगे suspense suspense को close करते हैं और इसके अंदर आ जाएगा fallback equal to null अब इसके अंदर चलेंगे और यहाँ पर ले लेंगे star background और इसको close कर देंगे और हमें star canvas को use करना है तो उसकी यह चलेंगे अपने layout.tsx में और यहाँ पर body के बाद यहाँ पर लगा देंगे star canvas उपर हमारे पास star canvas import हो गया save करते हैं और अपनी website पर चलते हैं तो आप देखेंगे हमारे पास stars हमें दिखाई दे रहे हैं तो अब सब पीछे हमारे background में stars हमें चलते हुए दिखाई दे रहे हैं तो अब हमारा star canvas भी complete हो चुका है अब हम बनाएंगे अपनी nap bar को तो उसके लिए वापिछ चलते हैं अपने vs code में और यहां पर star canvas को close कर देंगे और components में main के अंदर बना लेते हैं nap bar.tsx अब इस nap bar.tsx के अंदर चलेंगे और यहां पर rafce अब layout में चलते हैं और star canvas के नीचे हम लगा देंगे nap bar उपर हमारे पास nap bar import होगी अपनी nap bar पे काम कर लेते हैं यहां पे सब्स पहले आएंगे और इस div को देते हैं styling class name दे देंगे width full height दे देंगे 65 pixel fixed top से zero shadow lg shadow को color दे देंगे 2a 0e 6 1 divided by 50 इसके बाद background 03 001 4 1 7 अब दे देंगे backdrop blur md इसके बाद z index देते हैं 50 padding x कर देते हैं 10 अब इस div के अंदर चलते हैं और यहां पे एक और div ले ले लेंगे और इसको भी दे देंगे styling class name width full height full flex flex row items center justify between margin auto padding x 10 pixel save करते हैं और अपनी website पे चलते हैं तो आप देखें वार ने बार यहां पे आ रही हैं और यहां पे प्लैक होल आ रहा हैं बट प्लैक होल थोड़ा सा नीचे आ रहा हैं वो इसलिए क्योंकि हमने page.tsx में इस देखें को height देर के दी तो अब हमें यह height नहीं चाहिए इसको हटा आयते हैं सेफ करते हैं और वापी चलते हैं तो अब हमारी nap bar and black all बिलकुल सही से आ रहा है अब हम अपनी nap bar पे काम कर लेते हैं वापी चलते हैं nap bar dot tsx में और यहाँ पे ले लेंगे anchor tag और इसमें दे देंगे hrf जो क्योंकि होगा about me styling देते हैं इसे class name height कर देंगे auto width auto flex flex row items center अब इस anchor tag के अंदर चलेंगे और यहाँ पे ले लेंगे image tag जो क्योंकि होगा next image अब इस image में यहाँ पे देते हैं source source होगा slash nav logo dot png alt में दे देंगे logo width दे देंगे 70 height दे देंगे 70 and styling देते हैं class name cursor pointer overpay animate slow spin अब इसके बाद यहाँ पे हम एक span लेते हैं span में लिख देंगे cost genius and span को भी style देते हैं class name font bold margin left दे देंगे 8 pixel hidden md medium screens में block text gray 300 save करते हैं और अपनी website पे चलते हैं तो आप देखेंगे हमार पास यहाँ पे हमारा logo आ रहा है और यहाँ पे कौन genius लिखा हुआ आ रहा है अब इसके बाद हमें लगाना है about me skills project जो कि आएगा center में तो उसको में लाइते हैं अब पे चलते हैं अपनी code पे और यहाँ पे anchor tag के बाद एक और div लगा लेंगे और इसको देते हैं styling class name width 500 pixel height full flex row items center justify between and medium screens में margin right हो जाए 20 अब इस div के अंदर चलते हैं और यहाँ पे ले लेंगे एक code div और इसको भी देते हैं styling class name flex items center justify between fit देंगे full height कर देंगे auto border and border को color देंगे 7042F861 इसको बाद BG 0300145E margin right देंगे 15 pixel padding x दे देंगे 20 pixel padding y दे देंगे 10 pixel rounded full text gray 200 तो अब भी हमार पास complete हो गया अब इसके अंदर चलेंगे और यहाँ पे ले लेंगे anchor tag और anchor tag के अंदर ले लेंगे hrf जो की होगा about me and इसको देंगे styling class name pencil pointer अब इस anchor tag के अंदर ले लेते हैं about me अब इसको हम यहाँ से copy कर देंगे यहाँ पे पेस्ट कर देंगे दो बार next पे आएगे हमारी skills और about me की जगा भी कर देंगे हम skills इसके बाद projects and about me की जगा भी projects save करते हैं और अपनी website पे वापी चलते हैं तो आप देखें हमार पास आगया about me skills project अब इस about me center में आज़िए और यहाँ पे हमारे social icons आएंगे तो इसके लिए वापी चलते हैं अपने code पे और यहाँ पे इस div के बाद हम एक code ले ले लेंगे और इसको दे देंगे styling class name flex flex row gap 5 अब इसके इंद लगाने हमें social icons तो इसके लिए हम यहाँ पे आएंगे और root में एक और folder बना लेंगे constants इसके अंदर file बना लेंगे index.ts और index.ts के अंदर हम यह code को paste कर देंगे तो यह आपको नीचे description में मिल जाएगा तो इसमें static information है जैसे skill data है और यहाँ पे हमार पास socials है जिसमे name, instagram और उस image का source है तो इसको हम use करेंगे save करते हैं और वापिस चलते हैं अपनी nap bar में और यहाँ पे हम ले लेंगे social जो की हमार पास constant से import हो गया अब dot map कर देंगे और यहाँ पे social अब इसके अंदर हम लगाएंगे image और image को देंगे source जो की होगा social dot source all देंगे social dot name key देंगे social dot name width 24 and height पे देंगे 24 save करते हैं और अपनी website पे वापिस चलते हैं तो आप देखेंगे हमारे social icons अब हमें यहाँ पे शो हो रहे हैं Instagram, Facebook and Discord और about me skills project में हमार पास center में आ चुका है तो अब हमारी यह nap bar complete हो चुकी है अब हमें काम करना है अपने skills section पे तो उसके लिए वापिस चलते हैं अपने code पे तो यहाँ पे नवार को हम close कर देंगे और components में main folder के अंदर बना लेंगे skills.ps और यहाँ पे run करेंगे rafce अब इसके अंदर चलते हैं और यहाँ पे हम बना लेंगे section बना लेंगे बना लेंगे section को देंगे styling class name flex flex call items center justify center gap 3 gap देंगे 3 का height full relative overflow कर देंगे hidden padding bottom दे देंगे 80 and padding y दे देंगे 20 अब बिसको हम id भी दे देंगे यहाँ पे लेंगे id जो की होगी skills and tile दे देंगे transform scale 0.9 9 अब इस section के अंदर चलते हैं और यहाँ पे बना लेगे हम एक div और इस div को देते है styling class name flex flex row justify round flex wrap margin top 4 gap दे देंगे 5 का items center अब हमें यहाँ पे शो करनी है skills तो उसके लिए हमें एक component बना आएंगे तो यहाँ पे आएंगे sub में हम बना लेते हैं skills data provider dot dh6 अब इसके अंदर चलेंगे और यहाँ पे टन करेंगे rf ce अब यहाँ पे हम use करेंगे framer motion का तो उसलिए हम इसे client component बना देंगे यहाँ पे लिखतेंगे use client अब हम यहाँ पे import करवा लेंगे motion from framer motion इसके बाद import करवा लेंगे use in view from react intersection observer अब यहाँ पे हम पे प्रॉप्स लेंगे source width height and last में index इसको ताइप दे रेंगे props अब इसको हम इसको आप डिफाइन कर देते हैं यहाँ पे interface props सबसे बहले source है source को हम दे देंगे string width इसको हम दे देंगे number height इसको भी दे देंगे number type and last में index ये अदिए इंडेक्स ये भी number अब यहाँ पे अंदर आते हैं और यहाँ पे लेलेंगे cost ref in view equal to use in view trigger once true अब नीचे चलते है इसके और यहाँ पे लेंगे const image variance equal to इसके अंदर hidden पे इसकी opacity कर देंगे हम zero and visible पे इसकी opacity कर देंगे one and last में यहाँ पे हम ले लेंगे cost animation delay equal to 0.3 अब इस return के अंदर चलते है और इस div का हम हटा देंगे यहाँ पे लेंगे motion div और यहाँ पे set कर देंगे इसके attributes अब सबस्पेल अवाँ अगा ref equal to ref initial equal to hidden variance image variance animate equal to in view visible hidden इसके बाद custom index and last में transition delay index multiply by animation delay और इस div के अंदर हम लगा देंगे image जो क्यों होगी next image तो अपनी image को दे देंगे हम source तो यहाँ पे ले लेंगे source equal to source width equal to width height equal to height and alt में डाल देंगे skill image तो अब हमारे skill data provider बन चुका है अब हम चलेंगे अपनी skills में वापिस और इसको use कर देंगे तो यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे डाल देंगे skill data जो की constants हैगा dot map कर देंगे अब इसको यहाँ पे image comma index और इसके अंदर show करवा देंगे skill data provider और इसको चाहिए props तो पहले हम इसमें की डाल देंगे index source हो जाएगा image dot image width हो जाएगी image dot width height हो जाएगी image dot height and last में index हो जाएगा index save करते हैं अब इस skills को हम use कर लेंगे अपने page.tsx में hero के नीचे लगा देंगे skills और skills हमार पास उपर import हो गई अब अब चलते हैं अपनी website पे और scout put देखते हैं तो अगर हम scroll करेंगे तो आप देंगे हमार पास यहाँ पे skills show हो रही है अब हम और skills भी यहाँ पे show कर देंगे उसके वापिस चलेंगे अपने code पे और इस div को copy कर देंगे four times one two three four और यहाँ पे second वाले पे हम डाल देंगे अब front end skill next वाले पे डाल देंगे हम back end skills अब इसके next वाले पे चलेंगे और यहाँ पे डाल देंगे full stack last में रहा गया हमारे पास other skill तो अब हमने सारी skills को लगा दिया website पे वापिस चलते हैं तो यहाँ पे हमें other skills भी अब show हो रही है अब हमें इसके पीछे लगाना है एक वीडियो तो इसके वापिस चलते हैं अपने code पे और यहाँ पे हम ले लेंगे एक div class name width दे देंगे इसको full height भी दे देंगे full position absolute अब इस div के अंदर चलेंगे और यहाँ पे एक code भी ले लेंगे इसको भी दे देंगे styling width full height full z index कर देंगे minus 10 opacity कर देंगे 30 absolute flex item center justify center bg कर देंगे cover अब लगाते हैं यहाँ पे video तो यह ले ले हमने video अब इस video को देते हैं सबस्पे ले styling class name width full height auto preload कर देंगे false plays inline loop muted auto play और last में देते हैं इसको source slash cards dash video dot webm save करते हैं और अपनी website पे चलते हैं तो आप देखें हमें यहाँ पे अब वे video भी show हो रही है अब हमें यहाँ पे उपर टेक्स हो करना है इसमें लिखाऊ skills और यह हमारी skills है तो उसके लिए चलते हैं वापिस अपने code पे और यहाँ पे हम सब में एक और component डालेंगे skill text dot tsx अब इसके अंदर चलेंगे और यहाँ पे run करते हैं rfce अब इसमें भी हम use करेंगे फ्रेमर motion का तो उसके इसको भी बिनाते हैं use client और यहाँ पे import कर लेते हैं motion from framer motion अब यह रहा हमारा div इसको देते हैं styling class name width full height कर देंगे auto flex flex call item center justify center अब इस div के अंदर हम एक motion div रखना है तो हम यहाँ से hero content से अपने इस motion div को copy करेंगे और अपने skill text में यहाँ पे paste कर देंगे अब इस slide in from top को भी हम import कर वा लेंगे और sparkle icons को भी import कर वा लेंगे अब full stack developer की चागली देते है think better with next.js 14 अब नीचे चलते है और यहाँ पे बना लेंगे एक और motion div इसको देते हैं variant slide in from left 0.5 अब इसको देते हैं styling class name text 30 pixel text white font medium margin top 10 pixel text center and margin bottom 15 pixel अब इस motion div के अंदर ले देते हैं making apps with modern technologies अब हम इसके नीचे एक और motion div लेते हैं motion dot div इसको देते हैं variants slide from left right slide from right 0.5 इसको देते हैं styling class name cursive text 20 pixel text gray 200 margin bottom 10 margin top 10 pixel last में text center अब इसके नीचे लिख दे हैं never miss a task deadline और idea save करते हैं और अपने चलते हैं skills में और यहां पे हम उपर आएंगे और यहां पे लगा देंगे skill text तो उपर हमारे पास skill text import हो गया अब अपने website पे चलते हैं और output देखते हैं तो अब हमारे पास यहां पे text भी आ रहा है think better with next.js14 making apps with modern technologies never miss task deadline और idea तो अब हमारे पास यह skill section भी complete हो चुका है अब बनाएंगे हम अपना next section उसके लिए चलते हैं वापिस vs code पे तो हम skills को बन करते हैं skill text को भी बन करते हैं और यहां पे main में बना लेंगे description.tsx अब इसके अंदर चलेंगे और यहां पे रट करेंगे ref.ce अब इसमें भी हम framework motion यूज़ करेंगे इसको भी बनायते हैं client component और यहां पे हम import कर लेंगे motion from framework motion भी हमारा div है encryption को यहां से आज़ते हैं और यहां पे इसको देते हैं styling last name flex flex row relative items center justify center min इसक्रीन width दे देंगे full height भी दे देंगे full अब इस div के अंदर आएंगे और यहां पे लगा देंगे एक और div और इसको भी देते हैं styling class name absolute width कर देंगे auto height कर देंगे auto top से 0 z index कर देते हैं 5 अब इस div के अंदर चलेंगे और यहां पे लगा देंगे motion.div इसको देते हैं variance slide from top और इसको देते हैं styling class name text 40 pixel spawn कर देंगे medium text कर देंगे center and text gray 200 अब इस motion div के अंदर हमें text दाला है तो अब hero content से यहां से इसको उठाएंगे और encryption में यहां पे डाल देंगे providing के जगा कर देंगे performance नीचे यहां पे the best के जगा and और यहां पे कर देते हैं security सेफ करते हैं और अपने hero content को बंद कर देंगे और page.tsx में चलेंगे और यहां पे लगाते हैं encryption तो उपर हमारे पास encryption import हो गया और यहां पे encryption अपने लगा दिया तो अगर हम अपना output देखें तो यहां पे हमारे पास performance and security आ रहा है अप ही सलते हैं और यहां पे इस div के बाद हम एक और div लगाएंगे और इसको class देखेंगे display flex flex call items center justify center translate y minus 50 pixel position देखेंगे absolute z next कर देते हैं 20 width auto height auto बिस div के अंदर चलेंगे और यहां पे फिर से एक div लगा देंगे इसको देते हैं class name flex flex call items इसको अंदर अंदर चलेंगे और यहां पे लगा देंगे image जो की होगी next image अब इमेज को देते हैं source जो की होगा lock top dot png alt lock top width देंगे 50 height भी देंगे 50 styling देते हैं class name width 50 pixel translate y5 transition all duration 200 group over translate y11 अब इस इमेज के नीचे एक और इमेज लगा देंगे इसको भी देते हैं source lock main dot png alt में देंगे lock main width देंगे 70 height भी देंगे 70 last name styling class name z10 save करते हैं और अपनी वेब साइट पे चलते हैं तो आप देखें हमारा पास ये lock आ रहा है और अगर हम इस पे अवर करें तो हमारा lock का टॉप चल जा रहा है आप पी चलते हैं अब यहां पे इस डिफ के बाद हम एक और डिव लेंगे और इसको देते हैं styling class name welcome box px 15 pixel py 4 pixel z index करते हैं 20 border my 20 pixel border 704 2f 88b opacity दे देंगे 0.9 अब इस डिफ के अंदर चलते हैं और यहां पे लगा देंगे h1 इसको देते हैं styling class name welcome text text 12 pixel और इसके अंदर लग देंगे encryption अब इस डिफ के नीचे चलते हैं और इस डिफ के नीचे हम एक और डिफ लगा देंगे और इसको देंगे styling class name position absolute z index देंगे 20 bottom 10 pixel px 5 pixel और इस डिफ के अंदर हम एक और डिफ लगा देंगे और इसमे लग दें class name cursive text कर देंगे 20 pixel font कर देंगे medium text कर देंगे center text gray 300 और इसके अंदर ले देते हैं secure your data with and to and encryption अब यहाँ पे एक और डिफ लेंगे और उसमें लगाएंगे video तो यहाँ पे हम एक और डिफ लेते हैं और यहाँ पे लगा देंगे class name width full flex item start justify center and position absolute यहाँ पे लगा देंगे video वीडियो कर देंगे वीडियो कर देंगे लूप म्यूटिड अटो प्ले प्लेज इन लाइन प्री लोड कर देंगे false class name देते हैं width full height auto and last में देंगे source source हुआ encryption dot webm save करते हैं और अपनी website पे चलते हैं तो आप देखेंगे हमारे पास performance and security section भी बन चुका है यहाँ पे हमारे log आ रहा है और पीछे वीडियो चल रही है और नीचे आ रहा है secure your data with end-to-end encryption तो हमारे पास encryption section भी बन चुका है अब चलते हैं वापिस और अब हम काम करेंगे अपने project section पे तो वापिस चलते हैं अपने VS code पे तो अब हम encryption को बन कर देते हैं और यहां पे components के main में बिना लेते हैं projects.psx and sub में हम बना लेंगे project card.psx and projects में रन कर देंगे rafce and projects card में भी रन कर देते हैं rafce अब सब्सक्राइल हम अपने project cards को बना लेते हैं तो यहां पे हम ले लेंगे props source title description and इसको type देते हैं props अब इसको यहां पे define कर देंगे interface props source को होगा string title b string and description b string तो अब हमने types you define कर दिये अब project cards में वार पास क्या होगा सबसे उपर image होगी फिर हमारा title आएगा फिर description आएगी अब इस project card को हम हटा देते हैं और इस div को देते हैं styling class name relative overflow hidden rounded lg shadow lg border border 2a 0e 6 1 अब इसके अंदर हम लगा देंगे remain जो की होगी next image अब इस image को देंगे source जो की होगा source alt में देंगे title width 1000 height 1000 styling देते हैं width कर देंगे full object contain अब इसके इसके नीचे चलेंगे और यहां पर जा देंगे एक div और इसको देते है styling class name relative padding 4 यहां पर ले लेंगे एक h1 इसके अंदर आ जाएगा title इसको भी देते हैं class name text 2xl font semi bold text white अब इस h1 के नीचे एक paragraph tag लेते हैं यहां पर आ जाएगी description इसको भी देते है styling class name margin top 2 save करते हैं अब हमारे पास project cards बन चुका है अब हम काम करते हैं अपने projects पे तो projects पे चलते हैं यहां पे अब यह हमारा div है तो इस projects को हम अटा देंगे और यहां पे इस div को दे देंगे styling flex flex call items center justify center padding by 20 एंद इसको id दे देंगे projects अब इस div के अंदर आएंगे और यहां पे लगा देंगे एक h1 जिसके अंदर लिखाऊगा my projects अब इस h1 को देंगे styling class name text 40 pixel font कर देंगे semi bold text कर देंगे transparent bg clip text bg gradient gradient to right from purple 500 तूस्यान 500 पैडिंग वाई दे देंगे 20 vh1 हमार पास बन गया अब इस h1 के नीचे यहां पे हम एक div ले ले लेंगे और इसको देते हैं styling class name height कर देंगे full width कर देंगे full flex flex call md कर देंगे flex low medium scenes के लिए अब gap देते हैं 10 padding x कर देंगे 10 अब इसके अंदर हम use करेंगे project card को project card हमार पास import हो गया अब इस project card को हम दे देंगे source चुकिए होगा slash figma clone dot png ऐसे ही title देंगे figma clone and last में description figma clone using xjs 14 tailwind css live blocks and fabric अब ऐसी हम तो ओर कार लगा देंगे यहाब लेते हैं project card इसको भी देते हैं source jogioga slash travel website dot png title हो जाईगा travel website and last में description travel website using using next dot js14 tailwind css and typescript tailwind css का टी बड़ा कर देते हैं अब लास्ट में एक और project card लगा देंगे इसको भी देते हैं source youtube clone dot png title देते हैं youtube clone and last में description youtube clone using react tailwind css and typescript save करते हैं तो अब हमने तीन project cards भी लगा दी हैं अब चलते हैं page dot tss में और encryption के नीचे लगा देंगे projects save करते हैं और अपनी website पे चलते हैं नीचे scroll करेंगे तो यहां पे आ रहा है लिख़व my projects और नीचे आ रहे है projects refresh करते हैं अभी यहां पे हमारे पास text नहीं आ रहा तो देख लेते हैं क्यों नहीं आ रहा यहां पे आएंगे projects cards के अंदर तो यहां पे हमें देना है text grey 300 और my projects में भी पूरा color नहीं आ रहा था वो इसलिए क्यों यहां पे crash लगाना हम भूल गए थे save करते हैं और अपनी website पे आप चलते हैं तो आप देखेंगे my projects बिल्कुल सही से आ रहा है और नीचे figma clone और नीचे description भी आ रही है अब हमार my projects section भी complete हो चुका है refresh करते हैं हमारा सही से आ रहा है अगर हम पूरी website को refresh करें तो यह animate होके हमारे पास आ रहा है यहां पे यह भी बिल्कुल सही से आ रहा है फिर आगे हमारा performance and security और फिर आगे हमारे projects तो अब हमारा my projects section भी complete हो चुका है अब last में हमें बनाना है footer तो उसके लिए वापी चलते हैं अपने vs code पे तो अब हम अपने projects को बंद कर देते हैं projects cards को भी बंद कर देते हैं और यहां पे components में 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 बना लेंगे footer.tsx footer.tsx के अंदर चलेंगा और यहां पे run करेंगे rfce अब हम इसमें react icons use करने वाले हैं तो उनको हम install कर देते हैं यहां पे आएंगे npm i react icons तो अब हमारे पास react icons install हो जाएंगे अब चलते हैं अपने footer में तो यहां पे इस footer को हटा देंगे हम और इस div को देते हैं styling class name width दे देंगे full height भी दे देंगे full background कर देंगे transparent text कर देंगे grey 200 shadow lg padding देंगे 15 pixel अब इस div के अंदर चलते हैं और यहां पे ले एक और div इसको देंगे styling class name width full flex flex call items center justify center margin auto अब इस div के अंदर चलते हैं और यहां पे ले लेंगे एक को देंगे और इसको देंगे styling class name width full height full flex flex row items center justify around flex wrap अब इस div के अंदर चलेंगे और यहां पे ले लेंगे एक core div इसको देंगे styling class name main width 200 pixel height auto flex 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 call items center justify start अब इस div के अंदर यहां पे ले ले देंगे div इसको भी class name देते हैं font bold text 16 pixel और इसके अंदर लिखा होगा community अब इस div के नीचे हम यहां पे लेते हैं एक p tag और इसके अंदर आजाएगा icon fa youtube तो पर हमारे पास import आगया उसका और नीचे span आजाएगा और इसके अंदर लिख देते हैं youtube और इसको भी देते हैं styling class name text 15 pixel margin left 6 pixel और इस paragraph को भी styling देतेंगे class name flex flex row items center my 15 pixel cursor pointer तो अब हमारे पास ये बन चुका है अब इसको हम copy कर लेंगे दो बार और paste कर देंगे अब next पे youtube के जहाँ हम कर देंगे fa github उपर हमारे पास इसका import आ गया होगा और youtube की जगा भी कर देते हैं github यहाँ पे लगा देंगे हम discord का fa discord तो हमारे पास उपर discord का icon import होगा और यहाँ पे भी कर देंगे discord तो अब भी हमारे पास हो चुका है save करते हैं layout में चलेंगे और children की नीचे लगाते हैं footer तो उपर footer हमारे पास import होगा save करते हैं और अपनी वेब साइट पी चलते हैं तो यहां पे मार पास community आ गया अब वापी चलते हैं पूटर में चलेंगे और इस वाले div को copy करते हैं और दो बार और paste कर देंगे और बार and second time अब community के जगा हो जाएगा social media and इस pen में आ जाएगा instagram and icon को भी हम change कर देंगे fa instagram ऐसे ही यहां पे आ जाएगा fa twitter github के जगा भी आ जाएगा twitter अब discord के जगा आ जाएगा linkedin save करते हैं अब नीचे चलेंगे नीचे आएगा about तो यहां पे community के जगा जाएगा about यहां पे हमें icons नहीं चाहिए तो icons को हम उठा देंगे अब यहां पे youtube के जगा जाएगा become sponsor यहां पे github जगा जाएगा learning about me और यहां पे डाल देंगे हम अपनी mail consgenius add rate gmail.com तो अब यह भी हमार पास हो गया अब last में जहां पे div खतम हो रहे है वहां पे हम एक और div लगा देंगे और इसको देंगे styling class name margin bottom 20 pixel text आ जाएगा 15 pixel and text center अब यहां पे आ जाएगा हमार पास copyright का icon यहां पे लिए copy तो यह हमार पास icon मुल गया फिर cost genius 2024 INC all rights reserved save करते हैं और अपनी website पे चलते हैं तो अब देखेंगे हैं हमारा footer completely बन चुका है तो अब हमारी यह website completely बन चुकी है अगर हम refresh करते हैं तो यहां पे उपर आगी हमारी नैब बार फिर आता है हमारे hero section फिर आगी हमारी skills completely animate होगे और पीछे वीडियो चल रही है नीचे आगी performance and security जहां पे लोग है encryption लिखा हुआ है और पीछे वीडियो चल रही है इसके नीचे आगे हमारे projects and last में आगे हमारे footer तो हमारी यह website complete हो चुकी है अब हम अपने project को deploy करेंगे तो deploy करने के लिए हम पहले अपने project को github पे upload करेंगे and then virtual पे deploy करेंगे तो इसके लिए खोलेते हैं github अब यहां पे बिनालेंगे new repository और इसको नाम दे देंगे हम modern portfolio website और नीचे लिख देते हैं modern portfolio site using next.js 14 और कर लेंगे create repository तो अब हमारी repository create हो चुकी है अब चलते हैं वापिस अपने vs code में और यहां पे open कर लेंगे terminal को clear and करते हैं git init git add dot इसके बाद git commit and message add कर देते हैं first commit अब वापिस लते हैं यहां पे और यहां से branch को कर लेंगे हम main इसको copy कर दे हैं और यहां पे paste इसके बाद add origin कर देंगे copy करते हैं इस command को और यहां पे paste कर देंगे and last में push करनेंगे अपने changes को यह हमने push कर दिया तो अब अगर हम github पे वापिस लें refresh करें तो हमारा project यहां पे upload हो जुका है अब हमें इसे deploy करना है using word cell तो चलते हैं आप word cell पे यहां पे आएंगे word cell word cell की website को open करेंगे तो यहां पे हमने और projects भी deploy कर रखे हैं तो यहां पे हमें click करना है add new पे project पे and then हमार पास हमारे git repositories show हो जाएंगी तो सबसे उपर आ रहा है modern portfolio website तो import पे click करेंगे हम project name हो गया modern portfolio website and deploy पे click कर देंगे अब हमारी website deploy हो रही है तो अब हमारी website deploy हो चुकी है अगर हम इसको open करें तो आप देंगे इस link पे हमारा portfolio open हो रहा है और यह completely अच्छे से चल रहा है तो अब हमारा portfolio deploy भी हो चुका है इस portfolio का complete code आपको इस github repo मिल जाएगा जिसका link आपको नीचे description में मिल जाएगा इस वीडियो के end तक आने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद अगर आपकी कोई suggestion है तो नीचे comment कीजिए इस वीडियो के लिए बस इतना ही मिलते हैं आपसे next वीडियो में Thank you